आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप भी यूज़ करते हैं कोई भी सैमसंग का फ़ोन और यहाँ पर अगर आप अपने सैमसंग के फ़ोन में किसी ब्लूटूथ डिवाइस को कनेक्ट करना चाहते हैं या फिर अगर आपके पास कोई भी ब्लूटूथ स्पीकर है, डिवाइस है या फिर किसी फ़ोन को ब्लूटूथ से कनेक्ट करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो उसके लिए आपको सबसे पहले ओपन करना है अपने फ़ोन में सेटिंग्स को। यहाँ पर हम सेटिंग्स को ओपन कर लेते हैं। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा कनेक्शंस का, तो आप कनेक्शंस पर क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा ब्लूटूथ का। यहाँ पर आपको ब्लूटूथ पर क्लिक करना है और आप इस पेज पर आ जाएंगे। अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिलता है तो आप अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन बार को ओपन कर लीजिए। आपको नीचे की तरफ स्लाइड अप करना है ऊपर से। नोटिफिकेशन बार को ओपन करने के बाद आप देख सकते हैं एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा ब्लूटूथ का, इस पर आप दबा के रखिए। उसके बाद यहाँ पर आपको मिलेगा एक ऑप्शन इसे चालू करने का, तो इस पर आप क्लिक करिए और इसे ऑन कर दीजिए। ऑन करने के बाद यहाँ पर जो भी आपके ब्लूटूथ डिवाइस अवेलेबल होंगे नियर, तो आपको वो यहाँ पर शो करा देगा इस तरह से। तो एग्ज़ाम्पल के लिए यहाँ पर हमारा ये स्पीकर है एस पी फोर्टी थ्री, इस पर हम क्लिक कर देते हैं कनेक्ट करने के लिए। यहाँ पर आपको शो होगा पेयरिंग। उसके बाद एक ऑप्शन आएगा पेयर का, नीचे पेयर पर क्लिक करिए और यहाँ पर आपको
The Bluetooth device is connected successfully.
और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा स्पीकर कनेक्ट हो चुका है। तो इसी तरह से आप भी किसी भी स्पीकर को, किसी भी ब्लूटूथ डिवाइस को अपने सैमसंग के फ़ोन से कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।